हेलो चिल्ड्रन, हम देख रहे थे Children ask Kalam. अभी हमने रीड किया, आपने भी रीड किया होगा। आइए अब इस लेसन को समझने की कोशिश करते हैं। President Doctor Shri APJ Abdul Kalam spends hours every week connected with children across the nation, thinking about their future, thinking through their issues. हम बात कर रहे हैं, अब तो president, अब तो वो जीवित भी नहीं है, लेकिन फिर भी पूरे सम्मान के साथ डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम के बारे में, जो अपना समय घंटों स्पेंड यानी व्यतीत करना, आवर्स यानी घंटे, घंटों व्यतीत करते थे वो हर हफ्ते में। किस बारे में सोचते हुए, सारे दुनिया के, सारे अपने देश के बच्चों के बारे में सोचते हुए, बच्चों के बारे में सोचते हुए, उनके फ्यूचर, उनके भविष्य के बारे में सोचते हुए, और उनके जो विभिन्न इश्यूज हैं, जो उनकी तरह-तरह की समस्याएँ हैं, बच्चे जिन बातों को लेके परेशान रहते हैं, उलझे हुए रहते हैं, उनको लेके वो बहुत सोचा करते थे। Here are Doctor Kalam's answers to the questions that some children have asked him. कुछ बच्चों ने उनसे कुछ प्रश्न किए, जैसे आपने इससे पहले वाले video में हमने आपको दिखाया था, तो कुछ बच्चों ने उनसे कुछ क्वेश्चंस किए और उन क्वेश्चंस का उन्होंने क्या जवाब दिया, आइए हम इसको जानने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले आठवीं कक्षा में पढ़ने वाले कासरगोड नाम की एक कोई जगह है, धनराज है, वहां से वो पूछ रहे हैं, What is your full name and who was your best friend in school? आप अपना पूरा नाम कृपया बताइए और आपका सबसे अच्छा दोस्त कौन था। कलाम बोलते हैं, my full name is Avul Pakir Jainulabdeen Abdul Kalam. एक बार आप लोग कोशिश कीजिए पढ़ने की। अवुल पाकिर जैनुलाब्दीन अब्दुल कलाम। मेरा पूरा नाम है Avul Pakir Jainulabdeen Abdul Kalam, APJ Abdul Kalam. During my school days, Pakshi Ramnath Shastri was my best friend. मेरे स्कूल के दिनों में पक्षी रामनाथ शास्त्री नाम का, नाम के एक सज्जन, वो मेरे सबसे अच्छे दोस्त थे। जोशी भूमि है, स्टैंडर्ड 11th में पढ़ने वाली, इंस्टीट्यूशन कोटक कन्या विनय मंदिर, सिटी राजकोट। इनका प्रश्न है, question, how far is the favour of fortune necessary? Favour of fortune, इनका प्रश्न है कि फेवर ऑफ फॉर्च्यून यानी भाग्य का होना कितना जरूरी है। आपकी सफलता में भाग्य की हिस्सेदारी होनी चाहिए क्या? ऐसा कहते हैं भाग्य था तो मिला, नहीं भाग्य था तो नहीं मिला। तो क्या भाग्य की हिस्सेदारी होना जरूरी है? ये प्रश्न है जोशी भूमि का।
क्वेश्चन का आंसर दिया है कलाम ने, हार्ड वर्क कम्स फर्स्ट। भाग्य की बातें बाद में, पहले आप मेहनत तो कीजिए। सबसे पहले जो सबसे ज्यादा जरूरी चीज है वो है आपकी मेहनत। Hard work comes first. Fortune will favour you if you are persistent in hard work. भाग्य आपका जरूर आपको फेवर करेगा अगर आप कठिन कड़ी मेहनत करते रहोगे। तो ये कहना कि भाग्य का ही आप टोटल सहारा लेके बैठे रहोगे कि मेरा भाग्य मुझे बहुत ऊंचाई तक ले जाएगा, तो ये एक तो संभव नहीं है और दूसरी चीज ऐसा होता भी नहीं है। भाग्य तभी आपको फेवर करता है जब आप स्वयं मेहनत करते हैं। There is a famous saying, उन्होंने एक फेमस प्रसिद्ध कहावत, सेइंग का मतलब कहावत, एक प्रसिद्ध कहावत उन्होंने बताई है, God helps those who help themselves. ईश्वर उन्हीं की मदद करते हैं जो अपनी मदद स्वयं करते हैं। गॉड हेल्प्स दोज, ईश्वर उनकी मदद करते हैं, हु help देमसेल्व्स, जो अपनी मदद स्वयं करते हैं। There is another saying, एक और मशहूर कहावत है, that it takes many years of hard work to make an overnight success. जो रातों रात मिलने वाली सफलता होती है उसके पहले कई सालों की कड़ी मेहनत जुड़ी होती है। देखने से लगता है कोई व्यक्ति रातों रात प्रसिद्ध हो गया, रातों रात सफल हो गया, रातों रात अमीर बन गया, रातों रात प्रसिद्ध हो गया, कोई बड़ा काम उसने कर दिखाया, कोई बड़ी चीज उसने इन्वेंट कर दिखाई, साइंस में कोई नई चीज खोज के निकाल ली। लेकिन ये जानना बहुत जरूरी है कि वो रातों रात मिली प्रसिद्धि उसके पहले कईयों साल की, कई वर्षों की कड़ी मेहनत होती है। जो आपको लगता है कि रात भर में फेमस हो गया, रात भर में कोई फेमस नहीं होता। बहुत वर्षों की कड़ी मेहनत के बाद लोगों को सफलता हासिल होती है। Devesh Ranjan institution NIC city new Delhi से ये पूछ रहे हैं, please tell me who would have been the first scientist in the world. कृपया बताइए दुनिया का पहला वैज्ञानिक कौन रहा होगा। Science was born and survives only by questions. Kalam ने जवाब दिया यहाँ पे कि साइंस वाज बॉर्न, उत्पन्न हुआ, पैदा हुआ और आज तक सरवाइव कर रहा है, जीवित है, सिर्फ प्रश्नों के कारण।
जब हमारे दिमाग में प्रश्न आते हैं क्यों, कब, कैसे, किस लिए, यही चीज़ें हैं जो हमको इनका उत्तर ढूँढने पे विवश करती हैं और यही चीज़ें हैं जिनके कारण साइंस जिंदा है और यही चीज़ें हैं जिनके कारण साइंस लगातार तरक्की, हम एक के बाद एक नई चीज़ें आज देखते जा रहे हैं। जिस दिन हमारी ये उत्सुकता खत्म हो गई, कब, क्यों, कैसे, किस लिए, उस दिन विराम लग जाएगा और हमारी तरक्की रुक जाएगी और नई चीज़ों का आविष्कार रुक जाएगा। तो यहाँ इसी बात को कलाम ने कहा है कि साइंस जो है ये उत्पन्न हुआ है और सरवाइव कर रहा है, आज तक जो जीवित है ये प्रश्नों के कारण जीवित है। The whole foundation of science is questioning. Science का फाउंडेशन, साइंस की नींव ही प्रश्न है। हम जितना प्रश्न करेंगे उतना हम खोजेंगे, उतना हम जानेंगे और उतना विज्ञान भी आगे बढ़ेगा। And as parents and teachers know well, माता-पिता और शिक्षक तो बहुत अच्छे से जानते हैं, children are the source of unending questions. बच्चे स्रोत होते हैं, सोर्स होते हैं, उनके प्रश्न कभी भी समाप्त नहीं होते। हेंस, इसलिए child is the first scientist. पहला वैज्ञानिक हम कहा माने तो किसे मानेंगे? बच्चों को मानेंगे। Next question, B Ishita, standard sixth, institution Saint Bede school, city Chennai. Question है, what is the secret behind remembering various formulas of science and maths? Science और मैथ्स के विभिन्न फॉर्मूले को याद करने के लिए कौन सा तरीका अपनाया जाए, उसका सीक्रेट क्या है? कलाम कहते हैं बाय कांस्टेंट एप्लीकेशन, लगातार आप उनका प्रयोग कीजिए। जो भी फॉर्मूला आपको याद रखना है उसका लगातार उपयोग कीजिए। One can remember various formulas of science and maths. Constant application से, लगातार प्रयोग करने से आप गणित और विज्ञान के विभिन्न सूत्रों को, फॉर्मूला का मतलब सूत्र, वेरियस का मतलब विभिन्न, विभिन्न फॉर्मूलों को आप याद कर सकते हैं। Umang Dave, standard ninth, institution Silicon Academy, city Mumbai. Silicon Academy city Mumbai के उमंग दवे पूछ रहे हैं प्रश्न, which has been the happiest day of your life? आपकी जिंदगी का सबसे हैप्पीएस्ट डे कौन सा था, सबसे खुशी का दिन कौन सा था? कलाम बता रहे हैं, ध्यान से सुनेंगे सारे बच्चे। I was one, I was once working with doctors to get lightweight floor reaction orthosis FROs for polio affected persons. FRO.
एक बार मैं डॉक्टर्स के, के साथ काम कर रहा था कि मैं कम वजन के फ्लोर रिएक्शन ऑर्थोसिस बना पाऊं पोलियो अफेक्टेड पर्सन्स के लिए। इसको समझने के लिए पहले थोड़ा सा मेरी तरफ ध्यान देंगे बच्चे लोग। पोलियो वाले व्यक्ति को आपने देखा है ना, कितना भारी वो पहने रहते हैं पैर में अपना कैलिपर, जिसको आप बोलते हैं बेटा, बहुत भारी सा कैलिपर पहने रहते हैं जिसका वजन होता है लगभग तीन किलो, और उसको पहनने के बाद में उनको चलने के लिए पैर को लगभग घसीटना पड़ता है, काफ़ी ताकत लगा के उठाना पड़ता है, पैर में ताकत नहीं होती, और वो जो कैलिपर पहने रहते हैं उसका वजन बहुत ज़्यादा रहता है। तो उस वजन को कम करने के लिए इन्होंने, डॉक्टर कलाम ने, सारा श्रेय डॉक्टर कलाम को है, एफ आर ओज यानी फ्लोर रिएक्शन ऑर्थोसिस, अपने स्क्रीन पे देखिए, इसको बोलते हैं फ्लोर रिएक्शन ऑर्थोसिस। ये इस प्रकार के कैलिपर्स हैं जिनका वेट लगभग 300 ग्राम होता है। कहां तीन किलो और कहां 300 ग्राम। 300 ग्राम के वजन वाले ये फ्लोर रिएक्शन ऑर्थोसिस बना रहे थे वो डॉक्टर्स के साथ मिलके कि जिनको पोलियो हुआ है वो लोग इसको पहन सकें। ये कैलिपर हल्के होंगे तो बच्चों को मूवमेंट करने में, चलने में आसानी होगी, उनको अपने पैर को काफ़ी ताकत लगा के चलाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ये वो बना रहे थे F R Os, floor reaction orthosis, जो आपने देखा अभी, जो कि एक सामान्य कैलिपर से दस गुना हल्के होते हैं। वो बना रहे थे कौन? हमारे डॉक्टर कलाम, अदर डॉक्टर्स के साथ मिलके। After taking the measurement, when the children were fitted with it, weighing one-tenth of the original weight which they were carrying, the children started running. बच्चों के पैरों का नाप लेके जब एफ आर ओज उनके पैर में लगाए गए, उन भारी कैलिपर्स को हटा के ये हल्के light weight floor orthosis, floor reaction orthosis को जब उनको पहनाया गया, लगाया गया, और बच्चों ने देखा कि पहले वाला जो वजन वो उठा रहे थे तीन तीन किलो का और ये 300 ग्राम का वजन, तो वो दौड़ने लगे। वो बच्चे दौड़ने लगे, जो चल नहीं पा रहे थे वो बच्चे अब they started running, walking, pedalling cycles, cycles को पेडल करने लगे, चलाने लगे और दौड़ने लगे, चलने लगे फ्रीली। कहाँ तीन किलो, कहाँ तीन सौ gram. Their mobility brought tears of joy in the eyes of their parents. और उनके चलने फिरने, मोबिलिटी, उनके मूवमेंट को देख के जो उनके माता पिता थे उनके आंखों में आंसू आ गए। The sight of happiness on their faces was bliss to me. और उनके चेहरे पे जो खुशी आई उसको देख के मैं बहुत खुश हो गया। डॉक्टर कलाम ने कहा ऐसे बच्चों के माता-पिता की खुशी देख के मुझे भी बेहद खुशी महसूस हुई, तो शायद वो उनकी ज़िंदगी का सबसे खुशी वाला दिन था।
आर अरविंद ये पूछ रहे हैं, standard three institution Saint Bede's school city Chennai. इनका क्वेश्चन है, can you tell us any unforgettable incident from your childhood? आप अपने बचपन का कोई ऐसी घटना बना, बता सकते हैं जो एकदम यादगार हो, अविस्मरणीय हो, अनफॉरगेटेबल हो, जिसको आप कभी भूल ना पाए हो। Kalam, I am reminded of my class fifth teacher Shri Siva Subramaniam Iyer. मुझे याद आती है अपने क्लास फिफ्थ के teacher Shri Siva Subramaniam Iyer. He taught us in his lecture how to, how birds fly. इन्होंने अपने लेक्चर में पढ़ाया था कि चिड़िया आसमान में कैसे उड़ती है। He showed us real life examples at the sea shore of Rameswaram. और इसको दिखाने के लिए वो हमको रामेश्वरम के तट पे ले गए थे, समुद्र के किनारे, और वहाँ उन्होंने चिड़िया का फ्लाई करना दिखाया था। It is an unforgettable occasion which etched in my memory forever. ये एक अविश्वसनीय अवसर था और हमेशा मेरी मेरे जेहन में, मेरे दिमाग में, मेरे मस्तिष्क में ये चीज़ बनी रही। It help me to take up the study of science. और इसीलिए मैंने विज्ञान विषय को अपने पढ़ाई के लिए चुना। इसके बाद है Abhilash Verma, standard eighth, institution police modern school, city Etawah. इनका प्रश्न है, you are an ideal man, आप एक आदर्श व्यक्ति हैं। Please give us your suggestion to become good human beings. हमें बताएं कि अच्छा इंसान बनने के लिए हमें क्या करना चाहिए। कलाम बोलेंगे, बोल रहे हैं, hard work and scientific temper combined with spirituality will make you a good human being. कठोर परिश्रम करो, साइंटिफिक टेम्पर, वैज्ञानिक आपकी सोच होनी चाहिए, वैज्ञानिक दृष्टिकोण, हार्ड वर्क, कठिन परिश्रम और स्पिरिचुअलिटी यानी पूरी तरह से आप आध्यात्मिक रहो और इससे आप बनोगे एक गुड ह्यूमन बीइंग, एक बहुत ही अच्छे इंसान। Try to find good things in others, दूसरों में अच्छी चीजें देखने की कोशिश कीजिए। इसके बाद है Harsh Chandak, standard seventh, doctor S Radhakrishnan Vidyalaya, city Malad, Mumbai. इनका प्रश्न है, you give away bravery awards every year. हर साल आप ब्रेवरी अवार्ड्स देते हैं, साहस के लिए पुरस्कृत करते हैं। What is your definition of courage? आपके नज़र में साहस की परिभाषा क्या है? कलाम बोलते हैं, saving others from disaster without minding about your own safety is courage. दूसरों को डिजास्टर से, दुर्घटना से, डिजास्टर दुर्घटना, दूसरों को दुर्घटना से बचाना without minding about your own safety, अपने सुरक्षा की चिंता किए बिना, ये है करेज या साहस।
Master Rahul Mehta, standard eight, city Ahmedabad. Tejas Sawant, standard nine, institution Bombay Cambridge City Andheri. इनका प्रश्न है, what is your message to the citizens of India? Bharat के लोगों के लिए आप क्या संदेश देना चाहेंगे? Kalam, my message to the youth is given in the ten point oath. मैं नौजवान लोगों को दस बिंदु पे एक शपथ दिलाना चाहता हूं, एक ओथ दिलाना चाहता हूं, which I normally administer and is as follows. ये मैं अपनी जिंदगी में भी लागू करता हूं और ये आपके लिए है। देखिए, पहला, I will pursue my education और the work with dedication and I will excel in it. मैं पूरे मन से, पूरी मेहनत से, पूरे डेडिकेशन यानी समर्पण, मैं पूरे समर्पण से अपनी शिक्षा ग्रहण करूंगा and will excel in it, और मैं इसमें सबसे आगे निकलूंगा। From now onwards I will teach at least ten persons to read and write, those who can not read and write. मैं आज के बाद कम से कम दस लोगों को, ऐसे दस लोग जो लिखना पढ़ना नहीं जानते, उन्हें लिखना पढ़ना सिखाऊंगा। I will plant at least ten saplings, कम से कम मैं दस पौधे लगाऊंगा, and shall ensure their growth through constant care, और मैं लगातार उनका ध्यान रखूंगा जिससे उनकी ग्रोथ, उनकी वृद्धि संभव हो सके। कांस्टेंट लगातार उसका केयर करते हुए, उसकी, उसकी देखभाल करते हुए कम से कम दस सैपलिंग्स या पौधे मैं लगाऊंगा। I will visit rural urban areas and permanently wean away at least five persons from addiction and gambling. मैं शहर और गांव में विजिट करूंगा, जाऊंगा और कम से कम पांच लोगों को नशे से, एडिक्शन यानी नशा और गैम्बलिंग यानी जुआ, इन दोनों से वीन अवे अलग कर दूंगा, हटा दूंगा, उनकी इस आदत को छुड़ा दूंगा, उनको इस आदत से दूर कर दूंगा। ये अगली इनकी ओथ थी, शपथ थी। I will constantly endeavour to remove the pain of my suffering brethren. मैं लगातार एंडेवर यानी प्रयास, मैं लगातार प्रयास करके अपने भाइयों का, ब्रेथ्रेन ये ब्रदर का प्लूरल नंबर है, भाई का आ, बहुवचन, बहुत सारे भाइयों को, मेरे देश के जो दुखी हैं, मैं उनकी, उनका दुख दूर करूंगा। I will not support any religious, caste and language differentiation. मैं किसी भी कंडीशन में ऐसे किसी काम में जो धर्म, जाति और भाषा के भेदभाव को बढ़ाता है, मैं इसको बिल्कुल भी सपोर्ट या इसका सहयोग नहीं करूँगा। यानी मैं कोशिश करूँगा कि धर्म, जाति और भाषा के नाम पे कोई भेदभाव ना हो सके। I will be honest and endeavour to make a corruption free society. मैं ईमानदार रहूँगा और मेरी कोशिश रहेगी, मेरा प्रयास रहेगा कि मैं करप्शन फ्री सोसाइटी बना सकूँ। करप्शन फ्री यानी भ्रष्टाचार मुक्त। I will work for becoming an enlightened citizen and make my family righteous. मैं एक एनलाइटेंड सिटीजन, एक जागरूक नागरिक रहूँगा और मैं अपने परिवार को भी राइटियस, सही काम करने वाले, सही दिशा में जाने वाले रखूँगा। I will always be a friend of the mentally and physically challenged and will work hard to make them feel normal like the rest of us. इसके अलावा मैं दोस्त रहूँगा मानसिक और शारीरिक रूप से जो बच्चे अलग हैं, मानसिक और शारीरिक रूप से जो बच्चे किसी तरह से कमज़ोर हैं, जिन्हें हम बहुत ही सामान्य शब्दों में विकलांग कहते हैं, उनके प्रति मेरी एक आ, इस तरह का मेरा एटीट्यूड रहेगा कि वो अपने आप को नॉर्मल फील कर सके, वो अपने आप को सामान्य महसूस कर सकें जैसे कि हम लोग हैं। I will proudly celebrate the success of my country and my people. बहुत ही प्राउडली, बहुत ही गर्व से मैं सेलिब्रेट करूँगा, मनाऊँगा अपने देश और अपने देशवासियों की सफलता को, या अपने देश और अपने देशवासियों की सफलता में बहुत गर्व से आ, मैं भी उसको सेलिब्रेट करूँगा, मैं भी उसमें शामिल होऊँगा। अब मेरे देश की सफलता मेरी सफलता होगी, मेरे लोगों की सफलता मेरी सफलता होगी। ये था आपका लेसन Children ask Kalam. आइए इसको एक बार शॉर्ट में और समझ लेते हैं, फिर हम करेंगे इसके प्रश्न। यहाँ पे इस लेसन में बच्चों ने, चिल्ड्रन जो हैं, उन्होंने डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम से बात की है। पहला प्रश्न उनके लिए आया था कि आपका पूरा नाम बताइए और आपके दोस्त का नाम बताइए जो आपका सबसे फास्ट फ्रेंड था। उन्होंने अपना नाम बताया अबुल पाकिर जैनुलाब्दीन अब्दुल कलाम और उनके दोस्त का नाम पक्षी रामनाथ शास्त्री। उनसे अगला प्रश्न पूछा गया कि भाग्य कहाँ तक आप मानते हैं भाग्य को, और कहाँ तक भाग्य का मानना आवश्यक है, क्या भाग्य से ही सब कुछ होता है? तो कलाम ने इसका जवाब दिया कि नहीं, कड़ी मेहनत ज़्यादा ज़रूरी है। आप मेहनत करेंगे तो आपको भाग्य स्वयं आपका साथ देगा। जैसे जो लोग अपनी मेहनत करते हैं, ईश्वर उनकी मेहनत, ईश्वर उनको खुद ही उनकी help करता है, उनकी सहायता करता है।
इसके बाद नेक्स्ट है, नेक्स्ट क्वेश्चन आया कि पहला वैज्ञानिक आप इस किसे मानते हैं? तो उन्होंने ये बताया कि भाई विज्ञान पूरी तरह से प्रश्नों पर टिका हुआ है और प्रश्न पूछने वाले बच्चे होते हैं, तो मेरी नज़र में पहला scientist बच्चे। अगला प्रश्न है उनसे कि साइंस और मैथ्स के अगर फॉर्मूले याद करने के लिए आपके दिमाग में क्या तरकीब है साइंस और मैथ्स के फॉर्मूलों को याद करने के लिए? कलाम का था जवाब कि आप लगातार उन फॉर्मूलों का उपयोग करिए, उनका एप्लीकेशन करिए, बार-बार उसके इस्तेमाल से वो फॉर्मूले आपको याद हो जाएंगे। उनसे पूछा गया कि आपका सबसे हैप्पीएस्ट डे, सबसे ज़्यादा खुशी का दिन कौन सा था? तो कलाम ने बताया कि जब वो डॉक्टरों के साथ मिलकर एफ आर ओज बना रहे थे, यानी light weight friction reaction orthosis, floor reaction, floor reaction orthosis, I am sorry, floor reaction orthosis बना रहे थे पोलियो अफेक्टेड बच्चों के लिए। और जब उस, उन कृत्रिम पैरों को, उन कृत्रिम कैलिपर को पहनने के बाद में बच्चों ने जब दौड़ना शुरू किया, जो उनके तीन किलो के पोलियो वाले कैलिपर से कहीं हल्का था, तो उसको देखकर उनके माता-पिता के आंखों में आंसू आए और कलाम भी बहुत खुशी महसूस किए। इसके बाद इनसे ये कहा, पूछा गया कि आपके बचपन में सबसे अविस्मरणीय घटना बचपन की बताइए, तो उन्होंने अपने एक टीचर का नाम बताया, श्री शिवा सुब्रमण्यम अय्यर। शिवा सुब्रमण्यम अय्यर जो उनके साइंस टीचर थे, जिन्होंने उनको पक्षियों के उड़ने के बारे में राम, रामेश्वरम के आ, सी बीच पे ले जाके वो किस तरह से बर्ड्स टेक ऑफ करती हैं, फ्लाइट लेती हैं, वो दिखाया। और उसके बाद उन्होंने विज्ञान विषय में इतनी रुचि जागृत कर दी कि कलाम खुद विज्ञान विषय को उन्होंने अपने पढ़ाई के लिए चुना। वो उनकी ज़िंदगी का सबसे अविस्मरणीय दिन। इसके अलावा इनसे पूछा गया कि अच्छा मनुष्य बनने के लिए क्या करना चाहिए, तो उन्होंने कहा पहली चीज़ कठिन परिश्रम, हार्ड वर्क और आध्यात्म, स्पिरिचुअलिटी यानी आध्यात्म। भगवान को मानिए, आध्यात्मिक होइए, प्रार्थना कीजिए, ये सब से आप अच्छे व्यक्ति बनेंगे। कठिन परिश्रम तो करना ही है आपको, कठिन परिश्रम के साथ वैज्ञानिक दृष्टिकोण और उसके साथ आध्यात्मिकता, तीन चीज़ें। उसके बाद उनसे पूछा गया कि आप हर साल ब्रेवरी अवार्ड देते हैं, तो ब्रेवरी अवार्ड, ब्रेवरी या करेज की क्या डेफिनेशन है? उन्होंने कहा कि अगर हम किसी दुर्घटना से किसी को बचाते हैं अपने सुरक्षा की चिंता किए बिना, तो इसे करेज या साहस कहा जाएगा। इसके बाद उनसे प्रश्न आया कि आप भारत के लोगों को क्या मैसेजेस देना चाहते हैं, तो उन्होंने ये दस पॉइंट में मैसेजेस दिए। मैं एक बार फिर से बता देती हूँ। पहली चीज़, मैं पूरी मेहनत से पढ़ाई करूँगा और पढ़ाई में सबसे आगे रहूँगा। दूसरी चीज़, मैं कम से कम अपने जीवन में दस लोगों को पढ़ना लिखना सिखाऊंगा। तीसरी चीज़, कम से कम दस पौधे मैं अपनी ज़िंदगी में लगाऊंगा और उसकी देखभाल करूंगा। उसके बाद मैं शहरी और ग्रामीण क्षेत्रों में जाकर कम से कम पाँच लोगों को एडिक्शन यानी नशा और गैम्बलिंग यानी जुए से छुटकारा दिलाऊँगा। उसके बाद अगली चीज़, मेरे जो भी भाई दुख पा रहे हैं, जो मेरे सफरिंग ब्रेथरन हैं, मैं उनका दुख कम करने का प्रयास करूँगा। अगली चीज़ उन्होंने कहा कि जाति, धर्म या भाषा को लेके किसी प्रकार का भेदभाव न मैं करूँगा, न ऐसे किसी काम में सहयोग करूँगा। इसके अलावा इन्होंने बताया कि मेरी कोशिश होगी कि मैं करप्शन फ्री सोसाइटी, भ्रष्टाचार मुक्त समाज का निर्माण कर सकूँ। उसके आगे उन्होंने कहा कि मैं कोशिश करूँगा और इस तरह से काम करूँगा कि मैं एक जागरूक नागरिक बनूं और अपनी फैमिली को भी वैसा ही बनाऊंगा। इसके अलावा इन्होंने कहा कि जो मानसिक या शारीरिक रूप से चैलेंज लोग हैं या जो विकलांग हैं या अलग डिफरेंटली एबल्ड जिनके लिए हम शब्द यूज़ करते हैं, ऐसे लोगों को मैं महसूस कराऊंगा कि वे नॉर्मल हैं हमारे जैसे। हमें भी ये करना चाहिए। और इसके अलावा अपने देश और अपने लोगों की सफलता को मैं बड़े ही धूमधाम से सेलिब्रेट करूंगा, मनाऊंगा। उनकी ये, ये उम्मीद है कि ये आप भी अपनी ज़िंदगी में उतारें। इस लेसन को सिर्फ इसलिए पढ़ना कि ये आपके कोर्स में है और उसके कुछ प्रश्नों का उत्तर देके आपको पास होके अगली कक्षा में जाना है। अगर आप सिर्फ इतना ही करेंगे तो इस लेसन को आपके कोर्स में रखने का औचित्य खत्म हो गया। ये जो 10 पॉइंट्स हैं और जो कुछ इस लेसन में एपीजे अब्दुल कलाम ने कहा है, अगर आप उनको इतना मानते हैं और उनकी फ़ोटो आपने अपने घर में और अपने क्लासरूम में लगा के रखी है, तो इस, उससे कहीं बेहतर है कि आप इन चीज़ों पे अमल करें। सच्ची श्रद्धांजलि वही होगी एक महान व्यक्ति को जिसने सारे देश, जिसने हमारे देश का नाम सारी दुनिया में ऊंचा कर दिया। भारत के सच्चे सपूत एपीजे अब्दुल कलाम, जो कुछ भी उन्होंने कहा है उस पे अमल करने की कोशिश कीजिए जहां तक हो सके। और अगर आप पूरी तरह से अमल करते हैं तो आप भी उन्हीं के जैसे महान बन पाएंगे। ये था आपका लेसन। आइए हम इस पे क्वेश्चंस कर लेते हैं। What suggestions does President Kalam give, uh, to children for remembering formulas of science? Science के फॉर्मूलों को याद करने के लिए डॉक्टर कलाम का सुझाव क्या है, आप देख सकते हैं। Describe Kalam's happiest day. Kalam का सबसे खुशी के दिन को वर्णित कीजिए। Why does President remember his class teacher so much? Doctor Kalam को अपने कक्षा शिक्षक की क्यों याद आती है? What is courage according to Doctor Kalam? Doctor Kalam के अनुसार साहस क्या है? Which point do you like the most in the 10 point oath? 10 points की जो ये शपथ है, कौन सा पॉइंट आपको सबसे ज़्यादा पसंद आया, आप उसको लिखेंगे। इसमें ये नहीं सोचना है कि जो सबसे छोटा है वो याद हो जाएगा, उसको लिख लेते हैं। इस भावना से बचिएगा। ध्यान से सोच, सुनिए, पढ़िए, ध्यान से देखिए। जिस पॉइंट को आपको अपने ज़िंदगी की पंचलाइन बनाना है, जिस पॉइंट को आपको अपनी ज़िंदगी का सिद्धांत बनाना है, उस पॉइंट को आप नोट कीजिएगा।
Look at the lesson and complete the sentences. यहाँ पे लेसन्स को देख के आपको सेंटेंस कंप्लीट करना है। Kalam's full name is, Kalam का पूरा नाम। His best friend in school was, school में उनका बेस्ट फ्रेंड कौन था। His favourite teacher was, उनके फेवरेट टीचर कौन थे। F R O's help, F R O's से किसको मदद मिलती है। करेज, ब्लैंक प्लेस पर्सन्स, ठीक है। Courage according to Kalam is, साहस कलाम के अनुसार क्या है, ये आपको लिखना है। मैं समझती हूँ आपको लेसन समझ में आया होगा। आराम से इसका क्वेश्चन आंसर कीजिए और अपने टीचर को दिखाइए, बहुत इंपॉर्टेंट है। और इसको ज़िंदगी में उतारना मत भूलिएगा। See you in the next class.